हेलो एवरीवन, जो बच्चे एसएससी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए रीजनिंग के बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखिए। पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, ये <clears throat> आप देख पा रहे हैं कि एक बड़ा गोला बना हुआ है और उसके अंतर्गत दो छोटे गोले बने हुए हैं। ये चित्र किसे प्रदर्शित करता है? ए ऑप्शन फर्नीचर, कुर्सी, मेज, मनुष्य, महिला, जानवर, क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी, बच्चे, देश, समाज। इनमें से ये किसको प्रदर्शित कर रहा है तो आप बताएँ। ये देखिए, <clears throat> ये जो बड़ा गोला है आप देख रहे हैं, ये फर्नीचर को प्रदर्शित करता है। फर्नीचर के अंतर्गत कुर्सी और मेज, ये दोनों चीज़ें आ जाती हैं, तो ये इसको प्रदर्शित कर रहा है। ठीक है, एक फर्नीचर एक बड़ा गोले से संबंधित है और दो छोटे गोले हैं, ये कुर्सी और मेज से संबंधित है। यानी कि जो, यानी कि दोस्तों जो फर्नीचर है उस फर्नीचर के अंतर्गत कुर्सी और मेज समाहित है। ठीक है, जैसे मनुष्य, महिला, जानवर है, तो ये मनुष्य के अंतर्गत महिला, यानी कि मनुष्य के अंदर महिला शामिल है और जानवर का एक अलग है। ठीक है, cricket, football, hockey, cricket, football, hockey, ये तीनों खेल अलग-अलग हैं, तो ये तीनों को अलग-अलग हम चित्र के माध्यम से दर्शा सकते हैं। बच्चे, देश और समाज, तो बच्चों से ही समाज बनता है और समाज से ही देश बनता है, यानी कि बच्चे, फिर समाज और फिर देश। इसका आरेखन ऐसे होगा। और फर्नीचर, कुर्सी, मेज, फर्नीचर का बड़ा और उसके अंतर्गत कुर्सी और मेज दोनों आ जाते हैं। ठीक है, इसके बाद देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। ये देखिए आपके सामने चित्र में ये लिखा हुआ है आठ, क्या लिखा हुआ है? ये आठ है, ये सत्ताईस है, ये चौंसठ है, फिर एक सौ पच्चीस आया और फिर दो सौ सोलह। यानी कि अगले इस चित्र में क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है कि यहाँ पर इस खाने में क्या भरा जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आठ कैसे आया, दो की पावर तीन आठ, तीन की पावर तीन सत्ताईस, चार की पावर तीन चौंसठ, पाँच की पावर तीन एक सौ पच्चीस और छः की पावर दो सौ सोलह, छः की पावर तीन दो सौ सोलह। अब दो तीन चार पाँच छः, अब छः के बाद दोस्तों क्या आएगा सात, सात की पावर तीन कितना हो जाएगा तीन सौ तैंतालीस is the right answer. इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है दो पंद्रह एक, दो पंद्रह इकतालीस और अस्सी, इसके बाद अगली संख्या कौन सी आएगी? तो हम थोड़ा सा इनका डिफरेंस करके देख लेते हैं। दो और पंद्रह के बीच में क्या है, दो और पंद्रह के बीच में क्या है, दो और पंद्रह का डिफरेंस कितना है? तेरह। पंद्रह और इकतालीस का डिफरेंस कितना है? छब्बीस। इकतालीस और अस्सी का डिफरेंस कितना है? उनतालीस। ठीक है ना? तो यहाँ तेरह, तेरह दूनी छब्बीस और तेरह तीन उनतालीस। अगला क्या डिफरेंस आएगा? इस संख्या में और इस संख्या इस संख्या के बीच का जो डिफरेंस होगा बावन होगा। अगला डिफरेंस कितना होगा? बावन। तो अस्सी में अगर हम बावन जोड़ दें तो कितना आंसर प्राप्त हो जाएगा? एक सौ बत्तीस। Is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, दीवार, सीमेंट, ईंट और छड़। दीवार, सीमेंट, ईंट और छड़, इन चारों में डिफरेंस कौन है? इन चारों में डिफरेंस कौन है? दीवार। इन चारों में दीवार डिफरेंस है। क्यों? क्योंकि सीमेंट, ईंट और छड़, सीमेंट, ईंट और छड़, इन्हीं से मिल करके दीवार बनती है। सीमेंट, ईंट और छड़ से मिल करके ही दीवार बनती है। तो ये दीवार डिफरेंस है और ये इनके मटेरियल हैं, सीमेंट, ईंट और छड़। अगला क्वेश्चन है, के पी, के पी को दर्शाया गया है ग्यारह सोलह से, टी एक्स को किससे दर्शाया जाएगा? के पी को ग्यारह सोलह से और टी एक्स को किससे दर्शाया जाएगा, ये पूछा जा रहा है। तो के पी के अंग्रेजी वर्णमाला में ग्यारहवें स्थान पर आता है, तो के की जगह तो ग्यारह लिख दिया गया। पी वर्णमाला का सोलहवां अंक है, तो पी की जगह में हमने सोलह लिख दिया। इसी प्रकार से टी एक्स को लिख दीजिए, तो टी की जगह कितना आ जाएगा दोस्तों? ट्वेंटी, और एक्स की जगह कितना आ जाएगा? Twenty four. एक्स वर्णमाला का चौबीसवां स्थान है, तो ये टी का ट्वेंटी और एक्स का चौबीस, बीस चौबीस, यानी ये इसका राइट आंसर हो गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है बी अनुपात सोलह समानुपात डी किस, बी का जो सोलह से अनुपात है, बी का जो सोलह से संबंध है, बी और सोलह का जो आपस में संबंध है, डी और किसका डी से संबंध होगा। तो आप देख पा रहे हैं कि बी अंग्रेजी वर्णमाला का दूसरा अक्षर होता है, तो दो की पावर अगर चार कर दें तो सोलह प्राप्त हो जाएगा।
डी अंग्रेजी वर्णमाला का चौथा अक्षर है तो चार के ऊपर भी फिर चार की पावर कर दें तो कितना आ जाएगा? दो सौ छप्पन। तो दो सौ छप्पन is the right answer हो जाएगा। यहाँ दो की पावर चार करने पर सोलह प्राप्त होता है तो ये चार की पावर चार करने पर दो सौ छप्पन प्राप्त होगा। क्यों दोस्तों? हमने बी के ऊपर भी, बी अंग्रेजी वर्णमाला का दूसरा अक्षर था, दो के ऊपर हमने चार की घात लगाई थी, तो इसी प्रकार डी अंग्रेजी वर्णमाला का चौथा अक्षर है तो चार के ऊपर भी चार की घात लगाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वृत्त व्यास चाप के बीच के संबंध को कौन सी आकृति प्रदर्शित करती है? वृत्त व्यास और चाप। अब आप देख पा रहे हैं कि जैसे एक दोस्तों वृत्त होता है, वृत्त में ही व्यास होता है, ये लाइन व्यास होती है और चाप भी उसी के अंदर अंतर्गत ही होता है। यानी कि जो वृत्त का गोला है वो बड़ा बनेगा ऐसे, और उसके अंतर्गत ये व्यास और चाप के दो छोटे गोले हैं। तो ये सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। वृत्त व्यास चाप के बीच संबंध को कौन सी आकृति प्रदर्शित करेगी? तो ये ये वाली आकृति प्रदर्शित करेगी। वृत्त बड़े गोले से रिलेटेड है, उसके अंतर्गत व्यास और चाप के दो छोटे गोले समाहित हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, आठ गुणे आठ, आठ गुणे आठ बहत्तर प्राप्त हुआ, छः गुणे छः बयालीस प्राप्त हुआ, सात गुणे सात छप्पन प्राप्त हुआ। कैसे प्राप्त हुआ अब आपको ये पता करना है। तो पाँच गुणे पाँच कितना आंसर आएगा? तो आप देख रहे हैं कि आठ नम बहत्तर होता है, आठ का अगर मल्टीप्लाई हम नाइन में कर दें तो हमें बहत्तर मिल जाएगा, लेकिन ये हमको नाइन मिलेगा कैसे? अगर जो आठ के अगली वाली अंक है, आप थोड़ा सबको पहले देख लीजिए, आठ नम बहत्तर, छः सत्ते बयालीस और सात अठे छप्पन मिल रहा है। तो ये कैसे प्राप्त हुआ? देखिए इसको, आठ तो ठीक है, अब ये जो अगला इसमें जो मल्टीप्लाई किया गया है आठ का, अगर इसमें हम एक जोड़ दें, आठ में एक जोड़ दिया हमने नौ मिल गया, तो आठ नौ बहत्तर हो गया। अगला जो अंक है उसमें एक जोड़ करके अगर गुणा कर दें, छः का गुणा इस छः में ना करके छः प्लस एक, छः सत्ते बयालीस। इसी प्रकार सात का गुणा सात में ना करके सात में एक जोड़ करके मल्टीप्लाई कर दें तो सात अठे छप्पन। इसी प्रकार पाँच का पाँच में ना गुणा करके पाँच का छः में गुणा कर दें, एक अधिक, तो पाँच छः का तीस, यानी कि राइट आंसर आ जाएगा आपका थर्टी।
तो दोस्तों, ये आपको क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करिए। हम आपके एसएससी एग्जाम्स के चार महत्वपूर्ण आयाम हैं, रीजनिंग, मैथ, जनरल स्टडी, ठीक है, और इंग्लिश। इन चारों के अलग-अलग वीडियो आपको इस चैनल के माध्यम से, वाईफाई एग्जाम क्यू के माध्यम से आपको उपलब्ध कराए जाएंगे प्रतिदिन, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके परीक्षा।